सो, कुछ टाइम पहले तुम्हारे भाई ने एक वीडियो बनाई थी जो कि थी ये वाली, जिसके अंदर मैंने बात की थी हाइट अगर तुम्हारी कम है तो तुम उसको कैसे बढ़ा सकते हो, और बहुत सारे लोगों ने अपनी हाइट बढ़ा भी ली। बट बहुत सारे लोगों का ना, बहुत ही सारे लोगों का ना ये कंफ्यूजन था, क्या 21 साल की एज के बाद भी हमारी हाइट बढ़ती है? सोसाइटी के अंदर सब लोग ये बोलते हैं ना कि तुम्हारी हाइट 21 साल तक की जितनी बढ़ चुकी है उतनी बढ़ेगी, 21 साल के बाद हाइट नहीं बढ़ेगी। सो, इस वीडियो के अंदर आज हम बात करने वाले हैं क्या 21 साल की एज के बाद भी हाइट बढ़ सकती है, और दूसरे पॉइंट के बारे में मैं बात करूंगा क्या मास्टरबेशन करने से तुम्हारी हाइट के ऊपर कुछ इफेक्ट पड़ता है, और थर्ड बात क्या जिम करने से भी तुम्हारी हाइट रुकती है, क्योंकि बहुत सारे माँ बाप अपने बच्चों को 16-17 साल की एज में जिम वगैरह जाने नहीं देते। वो बोलते हैं कि भाई अगर तू जिम करेगा इस एज के अंदर तो तेरी हाइट रुक जाएगी, तेरी ग्रोथ रुक जाएगी। तो इन सब कंफ्यूजन को इस वीडियो के अंदर तुम्हारा भाई दूर करने वाला है, और इसी के साथ साथ तुम्हारा भाई बताने वाला है कि अगर तुम्हारी हाइट कम है या तुम्हारी हाइट नहीं बढ़ पा रही है किसी भी रीजन की वजह से, तो तुम्हारी हाइट 100%, जी हाँ 100% कैसे बढ़ सकती है। और हाँ, मुझे पता है तुम्हें तुम्हारे भाई की वीडियो अच्छी लगने वाली है, तो इसके लिए सबसे पहले वीडियो को लाइक भी कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी साथ में दबा देना, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन तुम्हें सबसे पहले मिल जाए। सो शुरू करते हैं हमारी वीडियो को। सितारा अच्छा एक बात तो बता, मैं एक वीडियो शूट कर रहा था, वो थी हाइट से रिलेटेड।
अच्छा। अच्छा।
तो बाबा मेरे से बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन पूछे कि 21 साल की एज के बाद भी हाइट बढ़ सके क्या? तो जब भी कोई मेरे से क्वेश्चन पूछे ना तो मेरी नज़र तेरी आ जावे। मैंने कहा तू जब सऊदी गया था तो तू मेरे से छोटा था हाइट में, कम से कम भी 2 इंच छोटा होगा,
हम्म। हाँ, दो से तीन इंच छोटा था।
2 से 3 इंच छोटा था। और जब तू सऊदी से भी वापस आया था कुछ टाइम पहले तो तू मेरे लेवल पे आ गया था बिल्कुल।
हम्म। हम्म।
तो अब ये बता कि तू 21 साल के बाद 22 साल की एज में गया था तू सऊदी?
हाँ हाँ, इक्कीस के बाद ही गया था।
21 के बाद गया था ना, तो ये तो कंफ्यूजन दूर हो गया कि 21 साल की एज के बाद भी हाइट बढ़ सके है ना।
हाँ।
सो, तुम्हें तुम्हारे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मिल गया। मेरे दोस्त की 22 साल की एज के बाद हाइट बढ़ी है, और वो भी थोड़ी बहुत नहीं कि 1 सेंटीमीटर 2 सेंटीमीटर। उसकी हाइट मेरे से वो 3 इंच के करीब कम था मेरी हाइट में। मेरी हाइट 6 फीट है, वो मेरी हाइट से 3 फीट 5 फीट 9 इंच के अराउंड थी। और जब भी वो कुछ दिन पहले आया था ना वापस इंडिया, उसकी हाइट ना मेरे जितनी पूरी की पूरी हो चुकी थी। अब एक कंफ्यूजन दूर हो चुका है तुम्हारा कि 22 साल के बाद भी 21 साल के बाद भी तुम्हारी हाइट 100% बढ़ सकती है। एंड now अब बात आती है कि मेरे दोस्त ने अपनी हाइट कैसे बढ़ाई और तुम भी अपनी हाइट 100% कैसे बढ़ा सकते हो। सो, सबसे पहले हम स्टेप नंबर फर्स्ट पर आ जाते हैं, जो कि मेरे दोस्त ने फॉलो किया, जिसके बाद उसकी हाइट बढ़ी, और तुम्हें भी वो फॉलो करना पड़ेगा, जिसके बाद तुम्हारी हाइट बढ़ेगी अगर तुम इस स्टेप को फॉलो नहीं करते।
तो मैं तुम्हें लिख के दे देता हूं तुम्हारी हाइट नहीं बढ़ने वाली, जो कि है हमारा नो स्ट्रेस नो टेंशन। देखो ये बात ना मैंने तुम्हें बहुत बार बता रखी है और मैं इस बात को दोबारा और बार बार रिपीट करता रहूंगा जब तक कि तुम्हारे दिमाग के अंदर ये बात नहीं बैठ जाती। डिप्रेशन, स्ट्रेस, एंजाइटी इंसान की ग्रोथ को रोक देती है, रोक ही नहीं देती, खत्म ही कर देती है, उसकी जिंदगी बर्बाद ही कर देती है। देखो जब मेरा दोस्त इंडिया के अंदर था ना, उसने पढ़ाई वगैरह सब कुछ छोड़ दी, हम सब लोग कॉलेज में जाने लगे, बट उसने कहा मुझे पढ़ाई नहीं करनी, मुझे पढ़ाई के अंदर मजा नहीं आ रहा है, उसने कॉलेज जाना छोड़ दिया। उसके बाद क्या हुआ, वो कुछ दिन बाद ना स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी के अंदर आने लगा और उसके बाद होने लगे उसके पास पैसे खत्म, घर वालों से पैसे मिलना हो चुके बंद। उसके बाद उसने सर्च करनी शुरू करी जॉब। फिर बहुत मेहनत करने के बाद उसकी लगी जॉब, जिसके बाद वो चला गया इंडिया से बाहर। अब जब वो इंडिया से बाहर गया था ना, वो अराउंड मेरे से तीन इंच के करीब कम था, और जब वो वहां पर जॉब करने लगा ना तो उसकी हाइट ना अराउंड तीन इंच के करीब बढ़ चुकी। अब ये पता है तीन इंच क्यों बढ़ी है? ये बढ़ी है उसकी जॉब लगने की वजह से, जो उसकी डिप्रेशन, स्ट्रेस और एंजाइटी की जैसे ही प्रॉब्लम खत्म हुई, उसकी जॉब लगी, उसकी सैलरी आनी शुरू हो गई और उसके ऊपर जो भी प्रॉब्लम्स थी वो सब की सब उसकी खत्म हो गई और उसकी हाइट तीन इंच बढ़ गई। अब तुम ये सोचोगे कि स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी का हमारी हाइट से क्या कनेक्शन है, तो मैं बताता हूं। वैसे तो उसको अगर मैं डीपली बताने लग जाऊंगा ना तो पूरी की पूरी वीडियो क्या घंटों लग जाएंगे, बट मैं तुम्हें सिंपल और शॉर्ट बता देता हूं। जब हम स्ट्रेस, डिप्रेशन और एंजाइटी के अंदर होते हैं ना, तो हमारी बॉडी कुछ ऐसे हार्मोन्स पैदा करती है, ऐसे केमिकल्स बनने लग जाते हैं जो कि हमारी बॉडी की ग्रोथ को रोकते हैं और हमारी बॉडी श्रिंक होने लग जाती है और हम पतले दुबले होने लग जाते हैं। बट जब हम हैप्पी और हेल्दी रहते हैं ना, हमारे ऊपर मेंटल कोई भी स्ट्रेस नहीं होती, तो उसके बाद हमारी बॉडी कुछ ऐसे केमिकल्स बनाती है, कुछ ऐसे हार्मोन्स बनाती है जो कि हमारे हैप्पी हार्मोन्स होते हैं, जो कि हमारी बॉडी की ग्रोथ करना शुरू कर देते हैं। तो अगर तुम भी स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी के अंदर हो तो तुम्हारी ग्रोथ बहुत ज्यादा रुकने के चांसेस हैं, तो इसलिए इसको खत्म कर दो। एंड now जब तुम अपना जिम के अंदर डंबल से अपना वेट चलाते हो, असल में मेरे पास डंबल नहीं है तो बॉटल से चला रहा हूं, तो जब तुम जिम में बाइसेप्स की एक्सरसाइज करते हो तो तुम्हारा क्या बनता है, तुम्हारी बॉडी बननी शुरू हो जाती है, तुम्हारे बाइसेप्स बनने शुरू हो जाते हैं। इसी तरह जब तुम अपनी स्पेशली हाइट को टारगेट करके अपनी हाइट से रिलेटेड एक्सरसाइज करते हो तो तुम्हारी हाइट हंड्रेड परसेंट बढ़ना शुरू हो जाती है। बट तुम्हें सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि तुम्हारा हाइट इंक्रीज करने वाली एक्सरसाइज कौन सी होती है और वो तुम्हारी हाइट कैसे इंक्रीज करेंगी। उसके लिए आ जाती है हमारी तीन मेन एक्सरसाइज। देखो सबसे पहले एक्सरसाइज आ जाती है हमारी बैकवर्ड बेंड्स। इसके लिए हमें अपने ऐसे हाथ रखने हैं और अपने पैर करने हैं ऐसे बिल्कुल सीधे, और उसके बाद अपनी बैक को ऐसे बैकवर्ड की तरह स्ट्रेच करना है।
और इसके अंदर ध्यान रखना कि तुम्हारे हाथ भी बिल्कुल स्ट्रेट रहे और तुम्हारी बैक भी इस तरह स्ट्रेच होए। और इसके हमें ऐसे ही करने हैं 20 टू 30 रैप्स, बिल्कुल सेम ऐसे ही। 4-5 सेकंड के लिए आपने आपको यहां पर रोकना है और उसके बाद इसको ऐसे ही रिपीट करना है। इस एक्सरसाइज से हमारी बैक और हमारी पूरी की पूरा स्केलेटन सिस्टम स्ट्रेच होता है, जिसकी वजह से हमारी हाइट ग्रो होना शुरू होती है। और सेकंड एक्सरसाइज आ जाती है हमारी फॉरवर्ड बेंड। अब इसके अंदर क्या करना है, नॉर्मल फॉरवर्ड बेंड मैंने लास्ट वीडियो के अंदर बताए थे, बट इसके अंदर हम थोड़ा एक एडवांस लेवल की तरह चल रहे हैं। इसके अंदर हम यूज़ करेंगे डंबल। अभी मेरे पास डंबल नहीं है तो उसकी वजह से मैंने यहाँ पर अपने हाथ में ये एक ऐसे ही हेयर स्प्रे पकड़ रखा है, बट तुम इसके अंदर अपने हाथ के अंदर डंबल पकड़ सकते हो। और उसके बाद तुम्हें अपनी बैक को ऐसे फॉरवर्ड स्ट्रेच करना है। अब थर्ड एक्सरसाइज आ जाती है हमारी हैंगिंग विद डंबल्स। देखो नॉर्मल हैंगिंग मैंने लास्ट वीडियो के अंदर बताई थी, बट इस टाइम सबका सब हम एडवांस लेकर चल रहे हैं। अब इसके अंदर थोड़ा सा और प्रॉपर स्ट्रेच करने के लिए हम पैर के अंदर पकड़ के रखेंगे अपने डंबल। इससे क्या होता है, हमारा वेट ना हमारी बॉडी को थोड़ा सा और स्ट्रेच करने में हेल्प करता है, जिसकी वजह से हमारी एक्सरसाइज की इंटेंसिटी और ज्यादा बढ़ जाती है और इसके रिजल्ट्स और फास्ट आने लग जाते हैं। अब इन तीन एक्सरसाइजेज का टाइम ना तुम चाहे सुबह को रखो, चाहे शाम को रखो, चाहे तुम जिस टाइम पर जिम जा रहे हो उस टाइम पर रखो, बट एक चीज ध्यान रखना, खाना खाने से एक घंटे पहले करना या खाना खाने के दो घंटे बाद करना, इनको खाली पेट जितना हो सके ना उतना ज्यादा करना। एंड now अब तुम्हें पता लग चुका है कि हमारी 21 के बाद हाइट भी बढ़ सकती है और तुम्हें कौन-कौन सी एक्सरसाइज करनी है जिससे तुम्हारी हाइट बढ़ेगी। बट भाई एक्सरसाइज ना सिर्फ अकेले काम नहीं करती। जब तक कि तुम अपनी बॉडी को प्रॉपर तरीके से न्यूट्रिशन नहीं दोगे, तुम खाली खींच खींच रहे हो अपनी बॉडी को, बट उसको जब न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो उसका साइज बड़ा कैसे होगा। तो अपनी बॉडी को प्रॉपर न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराना पड़ता है। अब जब हम जिम करते हैं, मसल का साइज बड़ा करने की कोशिश करते हैं, तो हम अपनी बॉडी को क्या देते हैं, प्रोटीन ना। अब इसी तरह हमारी हड्डी बनी हुई होती है कैल्शियम से, तो हमें अपनी बॉडी को क्या देना पड़ेगा, कैल्शियम। और दूसरा स्ट्रॉन्ग करने के लिए अपनी हड्डियों को विटामिन डी। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीजें होती है जो हमें अपनी बॉडी को देनी पड़ेगी अपने न्यूट्रिशन के साथ, जिसके बाद हमारी हड्डियों का स्केलेटन का साइज बड़ा होने लगेगा। अब इसका मतलब ये नहीं है खाली तुम कैल्शियम और विटामिन डी खाओगे, बाकी और भी चीजें तुम्हें खानी है, बट इन दो चीजों को स्पेशली अपनी डाइट के अंदर एक्स्ट्रा ख्याल रखना है। अब तुम पूछोगे कि इन दो चीजों को कैसे ऐड करें। अब ये तो सबके सब फूड है जिसको तुम अपनी डाइट के अंदर ऐड कर सकते हो, इनसे तुम्हें कैल्शियम मिल जाएगा और तुम सूरज में जाते हो, तुम सूरज से विटामिन डी ले सकते हो। बट अगर तुम ज्यादा सूरज में धूप में नहीं जाते, तुम्हें सन टैन की प्रॉब्लम रहती है, तो तुम उसके लिए विटामिन डी का सप्लीमेंट भी ले सकते हो। और अगर तुम चाहते हो कि तुम दोनों का कैल्शियम और विटामिन डी का सप्लीमेंट अपनी डाइट के अंदर ऐड करना चाहते हो, तो तुम इन दोनों के सप्लीमेंट भी ऐड कर सकते हो। सो बाबा, पता लग चुका है तुम्हें तुम्हारी हाइट बढ़ाने की क्या तरीके हैं, क्या बढ़ सकती है, सब कुछ मैंने बता दिया है। अब जो लोगों को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है कि क्या जिम करने से हाइट हमारी रुकती है, तो इसका आंसर है हाँ भी और नहीं भी। देखो, जिम करते हुए हम क्या करते हैं, जब हम शोल्डर प्रेसेस करते हैं जिम में तो उसमें क्या होता है, हमारी बॉडी के ऊपर ना वेट पड़ा होता है, जो कि सारा का सारा वेट ना हमारे स्ट्रक्चर पे होता है, जो कि हमारा बैक की स्पाइनल कॉर्ड होती है उसके ऊपर होता है। अब जब हम उसको ऐसे करते हैं ना तो हमारी स्पाइनल कॉर्ड ना कंप्रेशन मोड में जाती है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अगर तुम जिम में एक्सरसाइज करोगे तो तुम्हारी हाइट कम होगी। तो इसके लिए ना तुम क्या कर सकते हो, जब भी तुम अपने ऊपर हैवी सेट्स चला रहे हो जिसके ऊपर तुम्हारा जिम वगैरह का सबका सब वेट तुम्हारे ऊपर से नीचे तक कंप्रेस इस तरह कर रहा है, तो तुम उसके बाद क्या कर सकते हो, तुम उन सेट्स के बाद लास्ट में लटकने की एक्सरसाइज कर सकते हो, जिससे जो भी तुम्हारी कंप्रेशन है तुम्हारी बॉडी के अंदर वो तुम्हारा वापस से ठीक हो जाए। और दूसरी चीज, तुम अपने जिम के अंदर कम वेट का यूज कर सकते हो जब भी तुम कंप्रेशन वाली कोई भी एक्सरसाइज कर रहे हो। एंड now अब आ जाता है हमारा लास्ट क्वेश्चन, जो कि तुम लोगों ने मुझसे बहुत बारी पूछा है, जो कि है हमारा क्या मास्टरबेशन हमें हमारी पिचकारी यूज करने की वजह से भी हमारी हाइट ग्रोथ रुक जाती है? तो देखो, इसका भी आंसर है हाँ या नहीं। अब डिपेंड करता है तुम कितना ज्यादा कर रहे हो। देखो, हमारा जो सीमन होता है जो कि मास्टरबेशन के बाद तुम इजैकुलेट कर देते हो, अब उसके अंदर भी ना बहुत सारा न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि हम अपना वेस्ट कर देते हैं। जैसे कि हमारे ब्लड के अंदर न्यूट्रिएंट्स होते हैं, हमारी पूरी बॉडी खाने से ही बनी हुई है। अब उस चीज़ को अगर हम बहुत ज़्यादा वेस्ट कर देते हैं, बहुत ही ज़्यादा, मतलब कि हद से ज़्यादा करते हैं, तो मे बी चांसेस है तुम्हारी हाइट के ऊपर इफेक्ट पड़े। बट अगर तुम कभी कभार कुछ ऐसा चाहता है, महीने में एक दो बारी कुछ ऐसा चलता है, तो तुम्हारी हाइट के ऊपर कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और मैं साइंस और आयुर्वेदा दोनों के अकॉर्डिंग बता देता हूँ। साइंस के अकॉर्डिंग ना इन सब चीज़ों से हमारी बॉडी के ऊपर कुछ भी ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। और साइंस ना जितनी भी एक्टिविटीज़ है ना, ये सब वाली एक्टिविटीज़, उन सबको तो ठीक कहती है कि इससे स्ट्रेस कम होती है, ये सब कुछ होता है, ये तो अच्छा बताती है। और अदर हैंड पर आयुर्वेदा इन सब चीज़ों को गलत बताता है। तो मैं बेसिकली आयुर्वेदा की ज़्यादा सुनकर चलता हूँ, मैं इन सब चीज़ों को रिकमेंड नहीं करता हूँ। और तुम भी इन सब चीज़ों के अंदर जितना कम से कम इन्वॉल्व हो उतना कम से कम इन्वॉल्व होना, तुम्हारी हाइट की ग्रोथ सबसे ज़्यादा इन सब चीज़ों को छोड़ने के बाद बढ़ना शुरू हो जाएगी। सो बाबा, ये थी हमारी सारी की सारी इंपॉर्टेंट टिप्स जिनको फॉलो करने के बाद तुम्हारी हाइट अगर नहीं बढ़ी ना तो तुम भाई का नाम बदल देना। इन सब के बाद मैंने तुम्हें 100% एग्जाम्पल तक के दे दिया है कि मेरे दोस्त की तुम्हारे सामने किस तरह 100% हाइट बढ़ी है, और फोटोज के साथ एग्जांपल ये मैं दिखा रहा हूं कि मेरे दोस्त की मेरे से कम हाइट थी स्कूल के टाइम से, और उसके बाद अचानक से 22 साल की एज के बाद उसकी 100% हाइट बढ़ी है। सो, अगर तुम्हारी भी हाइट किसी भी रीजन की वजह से कम है ना, तुम भी इन सब टिप्स को फॉलो करो और उसके बाद जादू देखना कि तुम्हारी हाइट कितनी स्पीड से कितनी फास्ट फास्ट बढ़ना शुरू हो जाती है। सो दैट्स इट मेरे भाइयों, ये थी हमारी आज की बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो जिसके लिए मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे। सो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then तुम अपना ध्यान रखना और अपने भाई को चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन भी दबा देना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। So that's it, peace.